आप ने हालोचना की पेट्रोलियूम को क्यों नहीं डाला आपकी पांच सरकारे बची हैं आप उन पांचों से बयान दिलवा दिजिए कि आपकी राज्य सरकारे तयार है पेट्रोलियूम दाखने को जिपिंदर जी आपको मैं अब इसकी इतिहास पेट्रोलियूम का बता दूँ 2011 में GST का संविधान शिंचोधन 115th Constitution Amendment लाया गया UPA द्वारा उस 115th Constitution Amendment में आपने कहा पेट्रोलियूम GST से बाहर रहेगा यह UPA का Constitution Amendment था you knew the difficulty you did not even make an effort to have petroleum as a part of the Constitution Amendment 2014 में हमारे सबसे पहली exercise थी कि हमने राज्यों को कहा कि बई संविधान के अंदर तो आने दो उसको राज्यों तयार नहीं थे उनका कहना था कि अगर petroleum का revenue नहीं आया तो शायद हमारे पास बेतन देने को भी ना बचे और इसमें कोई Congress बीजेपी वाला ऐसे राज्यों में फरक नहीं था वो स्टेट revenues की जिंता कर रहे थे लेकिन हम मैंने उनको पर्सूइड किया कि constitution amendment को broad base कर देते हैं और petroleum को उसमें ले आते हैं पर petroleum पे GST टैक्स लगाना तब शुरू करेंगे जिस दिन आप सब मिलकर सहमती से थांक बोलोगे तो आज जो विवस्ता है तोड़े दा सितुएशन इस petroleum is a part of GST but it is zero rated in GST it will get taxed as GST once the GST council decides the UPA amendment had kept even petroleum completely out of GST even in the constitution amendment